खूब जम करके तैयारी कर रहे होंगे। आप सभी लोग एक बार कमेंट करिए कि साउंड क्लियर जा रही है कि नहीं, यस या नो। साउंड क्लियर जा रही है तो यस या नो में एक बार जवाब करना। जा रही है साउंड क्लियर, यस या नो में एक बार जवाब करिए। सीतामढ़ी के सीता माता के धरती से प्रणाम सर, एकदम सभी लोगों का प्रणाम स्वीकार, प्रणाम स्वीकार कर लिए। साउंड क्लियर जा रही है? मेरी मधुर स्वर आप लोगों तक पहुंच पा रही है? यस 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 यस। अच्छा, ये है जो आपको बिहार एसएससी का ही सेट है और कौन सा डेट का है आप लोग थोड़ा सा क्वेश्चन देखकर अनुमान लगाइएगा। ये जो सवाल है पहला नंबर सवाल, और पहला नंबर सवाल का आप लोग आंसर करिए और वो भी क्विकली आंसर करना है आप सभी लोगों का। कैसे करना है सर? क्विकली करिए आंसर। पहला नंबर सवाल का आंसर करिए और क्विकली आंसर करना। प्रभु जी दर्शन दीजिए, दर्शन तो पूरा एकदम दे दिए हम सर। आया आंसर सभी लोगों का 40 परसेंट आ रहा है, 40 परसेंट आ रहा है। ये जो सेट है वो सर आठ बारह अठारह का है। आठ बारह अठारह है कि बारह आठ अठारह है? एक मिनट देख लेते हैं। आठ बारह अठारह सबका आंसर आ रहा है और आना भी चाहिए आंसर। आठ बारह अठारह का ये है आठ बारह अठारह। कौन सा कलर से लिख दिया जाए? येलो। आठ बारह और दो हजार अठारह, आठ बारह अठारह का ही है सर। अरे पहला नंबर सवाल रहा, विक्रय मूल्य का क्रय मूल्य साठ परसेंट है तो हानि या लाभ परसेंट निकालना है।
तो आप कहिएगा कि सर ये सीपी है और ये एसपी है, तो विक्रय मूल्य का, विक्रय मूल्य क्रय मूल्य का साठ प्रतिशत है। अगर क्रय मूल्य सौ है तब विक्रय मूल्य साठ प्रतिशत साठ है। बीस से कट गया चार बार में, बीस से कटा पांच बार में और बीस से कटा तीन बार में। पांच अनुपात तीन, पांच रुपया में कोई व्यक्ति खरीदता है और तीन रुपया में बेचता है। पांच में खरीदा और तीन में बेचा। सर पांच में खरीद कर तीन में बेचा तो कहिएगा दो का हानि। पांच रुपया पूंजी लगाने पर प्रतिशत में लाएंगे सौ से गुना, कितना परसेंट कहिएगा चालीस परसेंट की हानि हुआ, चालीस परसेंट का लॉस हो गया है। किस ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर बी आया था सभी लोगों का option number B, option number B आया था। चालीस परसेंट, चालीस परसेंट, चालीस परसेंट आ चुका था ऑप्शन नंबर बी। अब आ गए दूसरा नंबर सवाल, दो नंबर सवाल का आंसर करिए। यह है आपको एलसीएम एचसीएफ का। सबसे पहले सवाल को पढ़ने का प्रयास करिए, इसके बाद आंसर करिएगा। कितना नंबर सवाल? दो नंबर। सेशन को एक बार सभी लोग शेयर कर दीजिए कि सभी लोग जुड़ जाएं और इंजॉय कर कर के पढ़े, इंजॉय करते हुए, ऐसे नहीं, इंजॉय के साथ। पहले आप लोग को कोई भी बोर्ड पर सवाल आएगा तो सबसे पहले खुद बनाने का प्रयास करिए, इसके बाद तो छापना है ही सर, तो छापने वाले तो बहुत सारे अपना लोग रहते हैं। चालीस परसेंट आया है, इसका कितना आया? पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या ज्ञात करिए। आठ से कटे, सोलह से कटे, चौबीस से कटे, छत्तीस से कटे, चौवन से कटे। तो आठ, सोलह, चौबीस, छत्तीस, चौवन। एक तो तरीका है इसका कि सबसे पहले हम लोग एलसीएम निकालेंगे और एलसीएम निकाल करके पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या में भाग करेंगे सबसे छोटी में। जैसे हम लोग एलसीएम निकाले और एलसीएम निकाल करके पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या दस हजार इसमें भाग करेंगे और जो शेष बचेगा इस शेषफल और भाजक के अंतर को जोड़ेंगे तब अंतर आएगा। ये तो बहुत ज़्यादा समय लगेगा। ऐसे कभी भी आपको सवाल दिखाई दे, इस सवाल को बनाने के लिए आपको बाई ऑप्शन चलना है। कैसे चलना है सर? बाई ऑप्शन। ऑप्शन से हम लोग हिट कर देंगे बाई ऑप्शन, और बाई ऑप्शन जब हम लोग चलना स्टार्ट किए तो ऑप्शन से चलेंगे। कौन सा मान दे रखा है हम यहाँ देखे छत्तीस, छत्तीस पर देखे तो छत्तीस से हमें पता चला कि छत्तीस को आप दो ऐसे फैक्टर में गुना करिए कि गुना करेंगे तो छत्तीस हो और एच सी एफ एक हो। तब छत्तीस को गुना कर दिए चार गुना नौ, गुना करेंगे तो छत्तीस और एच सी एफ एक हो गया, तो चार गुना नौ, चार गुना नौ का मतलब चार से वे संख्या कटती है जिसमें अंतिम दो अंक विभाजित होती है, और नौ से वे संख्या कटती है जिनके अंकों का योग नौ से विभाजित होती है। तो ऐसे बहुत सारे सवाल बाई ऑप्शन चलिएगा, विभाज्यता के नियम याद रहेगा, छाट दीजिएगा और आगे बढ़िएगा। अब हम लोग यहाँ चले तो चार से अस्सी, अस्सी मतलब लास्ट के दो डिजिट सब कट रहा है। अब अंकों का योग हमें काटना है नौ से, अंक को योग किए तो छः और तीन नौ, चार और एक पाँच नहीं कटा, पहला ऑप्शन नहीं हुआ। यहाँ अंक का योग किए तो छः और तीन नौ, आठ और एक नौ कट गया, तो तीसरा हो सकता है, है नहीं, हो सकता है। यहाँ आठ और एक नौ कट गया, चार आया, चार नौ से विभाजित नहीं है। यहाँ भी आठ और एक नौ कट गया, छः आया, छः नौ से विभाजित नहीं है। जब तीन ऑप्शन नौ से विभाजित नहीं है तो एक ही ऑप्शन बचा, वो कौन सा बचा? Option number C, option number C. अगले नंबर सवाल का आंसर करिए, तीन नंबर, तीन नंबर सवाल पढ़िए, थोड़ा सा समय लीजिए और समय लेकर के आप सभी लोगों को आंसर कर देना। कीजिए आंसर। ऑप्शन नंबर सी सभी लोगों को आया, सी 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 सभी लोगों को आया सी। कीजिए इसका आंसर कितना होगा, और वो भी क्विकली आंसर करना। इसका भी सी आ रहा है क्या? सब इसमें भी सी सी आंसर कर रहा है। कोई धन साढ़े सात प्रतिशत वार्षिक दर से कितने वर्षों में तीन गुना हो जाएगा? तीन गुना। जब भी ऐसा सवाल आपको आए, एसआई जिस समय आप लोग पढ़े थे, रेशियो भी बताए थे, डायरेक्ट फॉर्मूला ही, तो डायरेक्ट फॉर्मूला ही याद रखिएगा कि जब हम लोग का रेट निकालना होगा तो N one minus O one गुना N one minus O one गुना हंड्रेड बाई आर होगा। ए आर निकालना है तो N one minus O one गुना हंड्रेड बाई टी। आर अगर हम लोग को निकालना है तो आप कहिएगा आर बराबर एन माइनस ओ वन गुना का हंड्रेड बाई टी, और कभी कभी टी का जब मान निकालना रहेगा तो टी बराबर एन माइनस ओ वन गुना hundred by R, hundred by R. हमें मान निकालना है कि साढ़े सात प्रतिशत वार्षिक दर से कितने वर्षों में तीन गुना हो जाएगा, समय निकालना है तो टी बराबर एन माइनस ओ वन गुना hundred by R, hundred by R इस फॉर्मूला पर बैठा दिए। तीन गुना है तो एन के स्थान पर तीन दे दिए, तीन माइनस एक और गुना का सौ और बटे आर कितना है कहिएगा साढ़े सात, साढ़े सात को हम लिख दे रहने देते हैं, साढ़े सात को पंद्रह बटे दो भी लिख सकते हैं। तो टी बराबर तीन में से एक गया दो, ऊपर में आ गया सौ और नीचे में आ गया सात दशमलव पाँच, पॉइंट हटा तब यहाँ दस आ गया।
पच्चीस से चार बार में और पच्चीस से तीन बार में। यहाँ चार दूना आठ, अस्सी बट्टे तीन वर्ष हुआ। और वर्ष और माह में हमें बदलना है, वर्ष में रहता तो हम कहते अस्सी बट्टे तीन वर्ष, हमें इसे माह में बदलना है तो अस्सी बट्टे तीन को पूर्णांक में लाएंगे, छब्बीस पूर्णांक दो बट्टे तीन वर्ष। और वर्ष को माह में लाना है तो बारह से गुना कर दिए, वर्ष को माह में लाएं बारह से गुना, क्योंकि आप जानते हैं कि एक वर्ष में बारह माह होता है, एक वर्ष में बारह माह होता है। और जो एक वर्ष में बारह माह नहीं जानते हैं वो लिख दीजिएगा नोट में करके कि एक वर्ष में कितना माह होता है, बारह माह। यहाँ काट दिए तो तीन से कट गया चार बार में, छब्बीस वर्ष पहले से ऑलरेडी था, चार दूना आठ माह हो गया, तो छब्बीस वर्ष आठ माह, और छब्बीस वर्ष आठ माह किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी, छब्बीस वर्ष आठ माह ऑप्शन नंबर सी आया था, ऑप्शन नंबर सी छब्बीस वर्ष आठ माह आया था, ऑप्शन नंबर सी छब्बीस वर्ष आठ माह। सेफ स्कोर क्या रहेगा सर, अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, पेपर में कैसा पेपर है तो सेफ स्कोर जितना आप ज़्यादा करिए, नेगेटिव कम करिए, ज़्यादा सेफ स्कोर रहेगा, इसमें क्या है। आगे बढ़ें, बढ़िए और इस नंबर सवाल को तीन के बाद चार नंबर सवाल का आंसर करिए। चार नंबर भी नंबर सिस्टम का सवाल है और आराम से इसे पढ़िए और आंसर करिए भी, आराम ही से करिए, करिए आराम से, किया जाए आंसर और वो भी आराम से किया जाए। तो कह रहा है कि दो संख्याओं का अंतर सोलह है और फिर बोला गया उनका एक बटा पांच भाग का योग बारह है, तो सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए। थोड़ा सा समय लीजिए, पेन और कॉपी, हम आशा करते हैं कि आप लोग पेन और कॉपी साथ में लेकर के बैठे होंगे, ये सिर्फ हम आशा ही कर सकते हैं। पेन और कॉपी साथ में लेकर के बैठे होंगे और खूब जम करके कैलकुलेशन कर रहे होंगे। अच्छा, ये सर संख्या हम मान लिए कि संख्या पहली संख्या एक्स, दूसरी संख्या वाई होगा, तो पहली संख्या एक्स और दूसरी संख्या वाई, इनका अंतर एक्स माइनस वाई, अंतर कितना दे रखा है सोलह। पहली संख्या को मान लिए हम एक्स, दूसरी संख्या को मान लिए वाई, और दोनों का अंतर एक्स माइनस वाई का मान कितना हो गया कहिएगा सोलह हो गया। और इनका योग का एक बटे पांच भाग, योग कर दिए एक्स प्लस वाई, योग का एक बटा पांच भाग बारह है। संख्या के योग का कहा गया कि इनके इनका एक बटा पांच भाग का योग बारह है, तो इनका एक बटा पांच भाग का योग कितना है बारह है, तो योग का एक बटा पांच भाग है कितना बारह। अब हम लोग x प्लस वाई का जब मान निकालेंगे, ये बारह क्रॉस वहां साइड गुना हो गया, तो बारह पंचम कितना हो गया साठ। आप कहिएगा दो इक्वेशन बन गया सर, एक एक्स माइनस वाई का और एक एक्स प्लस वाई का। तो एक्स माइनस वाई का मान सोलह और एक्स प्लस वाई का मान कितना हो गया तो कहिएगा साठ। साठ। इतना बातें समझ में आ गया तो एक बार यस लिख दीजिए और नहीं समझ में आया तो नो लिखिए। समझ में इतना बात आया तो आप सभी लोग एक बार यस लिखिएगा और नहीं समझ में आया तो सभी लोग एक बार नो लिख दीजिएगा। समझ में आया तो एक बार यस लिख देना है और नहीं समझ में आया तो नो लिख देना है। यस या नो में आप लोग को जवाब करना है। आया समझ में तो यस, नहीं आया तो नो, जिससे हम आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ करके एक बार और हमें समझाना पड़ेगा क्या। यस या नो में सभी लोग एक बार एक स्वर में आप लोग बोलिए, यस या नो। यस सर, कोई ऐसे है जीव जंतु इसमें, कोई ऐसे बहादुर है जो नो लिखा है? बहुत सारे बहादुर है जो यस लिखा है और कुछ ऐसे पिकुलियर लोग हैं जिसने नो भी लिखा है। तो पिकुलियर को एक बार समझने दीजिए। कह रहा है कि दो संख्या का अंतर सोलह है, तो पहली संख्या एक्स दूसरी संख्या बाई, एक्स माइनस बाई अंतर हो गया सोलह और उन दोनों संख्या का योग एक्स प्लस बाई योग हो गया कितना साठ। सर योग कैसे साठ आया, यहाँ बात को समझिए। साठ आया कह रहा है कि वो संख्या के उनके एक बटे पांच भाग का योग, एक बटे पांच भाग का मतलब पहली संख्या का एक बटे पांच भाग, दूसरी संख्या का एक बटे पांच भाग का योग कितना है बारह है। एक बटे पांच भाग दोनों में कॉमन ले लिए तब बचा एक्स प्लस वाई और बराबर कितना हो गया बारह। यही हम मान यहाँ लिखे हैं कि एक्स प्लस वाई का एक बटा पाँच भाग बारह है तो एक्स प्लस वाई का मान कितना है साठ, एक्स प्लस वाई का मान कितना साठ। यहाँ एक्स का मान निकालेंगे तब वाई और वाई कट जाएगा टू एक्स। ऐसे डायरेक्ट एक्स का मान निकालना है तो जोड़ करके आधा कर दीजिए, सोलह प्लस साठ बटे में दो, सोलह और साठ हो गया छिहत्तर और छिहत्तर में दो से भाग कर दिए तो अड़तीस, बड़ी संख्या अड़तीस हो गया। छोटी संख्या का मान निकालना है तो दोनों को घटा करके हम आधा करेंगे, घटाना है तो बड़ी संख्या में छोटी संख्या घटाइए और दो से भाग करिए। सोलह साठ में से सोलह चला गया, कहिएगा चौवालीस हो गया सर, और चौवालीस में दो से भाग कर दिए तो कितना हो गया बाईस हो गया। सबसे छोटा मान पूछ रहा है कि बड़ा, आप कहिएगा सबसे छोटा, और सबसे छोटा वैल्यू कौन सा हो गया बाईस। संख्या में सबसे छोटा वैल्यू मान निकालना है और सबसे छोटा वैल्यू कौन सा आ गया बाईस आ गया, जो सभी का सही जवाब रहा बाईस।
अगले नंबर सवाल का आंसर करिए, चार के बाद पांच। पांच नंबर सवाल सभी लोगों का सही आंसर आना चाहिए। पांच नंबर सवाल सभी लोगों का सही आंसर आना चाहिए। सभी क्लासेस अपना ऑनलाइन ऑफलाइन जो है वो सब नियमित रूप से अब उन्नीस तारीख से चलना प्रारंभ होगा। तो उन्नीस तारीख से ऑफलाइन वाले ऑनलाइन वाले सब आइएगा उन्नीस तारीख से। बाईस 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 सबका सही जवाब रहा बाईस। सभी वीडियो को शेयर करें। के के सीन, के के सीन भी खूब ध्यान दे रहा है, तो खूब सभी वीडियो को शेयर कर दीजिए। वास्तव में एक बार शेयर कर दीजिए कि जो उनका लग रहा होगा कि नहीं आज आराम से पढ़ाई नहीं है, जम करके सोएंगे, खा करके खा करके जम के सोएंगे, नहीं, आराम से एक बार शेयर कर दीजिए कि उन तक भी वीडियो पहुंच जाए और वो भी यहाँ से लाभ ले ले। सभी लोग वीडियो को लाइक करो भाई। सचिन भैया का भी पूरा देख रहे हैं, P.K Sir को कितना सब है जो कितना आगे बढ़ाने के लिए कर रहा है। अच्छा हाँ ये भी है, अभी लाइव देखिए कि नौ सौ प्लस साढ़े नौ सौ के लगभग में है और यहाँ लाइक तीन सौ तिहत्तर। यही सब, ये सबको कोपचा में लेना पड़ेगा, ये सब कहना पड़ेगा, सब अपना अपना अटेंडेंस बना देना है कि यह सर हाजिर हैं, हाजिर हैं, लगा दिए ठप्पा, साइन थोड़ी करना है, इसमें ठप्पा लगा दीजिए, एक बार शेयर कर दीजिए, मामला क्लियर हो जाएगा। अगले कितना नंबर इसका आ रहा है, छः सौ, छः सौ, छियासठ सौ आ रहा है, ऑप्शन नंबर डी आ रहा है छियासठ सौ। अच्छा ये सब सवाल देखिए आराम से हम लोग सोल्व करेंगे। गांव की जनसंख्या पाँच हजार है, इनमें से प्रथम वर्ष में दस प्रतिशत की वृद्धि एवं अगले वर्ष में बीस प्रतिशत की वृद्धि होती है, तो दो वर्ष गांव के जनसंख्या क्या होगा? तो दो वर्ष में गांव की जनसंख्या अभी कितना है, पाँच हजार है, अभी वर्तमान में पाँच हजार। पहला वर्ष दस प्रतिशत वृद्धि हुआ तो दस प्रतिशत बढ़ गया एक सौ दस, फिर दूसरा वर्ष बीस प्रतिशत बढ़ा तभी हो गया एक सौ बीस। अब हम लोग काट छाट करेंगे तो तीन और एक चार, चार जीरो से चार जीरो समाप्त, यहाँ हो गया बारह पंचे साठ, साठ हो गया मतलब छः सौ, और यहाँ गुना कर दिए ग्यारह से, छः सौ में ग्यारह सौ से गुना कर दिए ग्यारह से छियासठ सौ। वास्तव में सभी का आंसर छियासठ सौ आया, बिल्कुल क्लियर। इसका आंसर कर दीजिए छः नंबर, छः नंबर सवाल का करना है और वो भी क्विकली कर देना है। छः नंबर सभी का आंसर सही आना चाहिए, एक दो लोगों का नहीं, सभी लोगों का आंसर सही होना चाहिए, सभी लोगों का आंसर सही होना चाहिए।
चार वर्ष पूर्व पिता एवं उसके पुत्र की आयु का अनुपात पांच अनुपात तीन था। चार वर्ष पूर्व पिता और पुत्र, ये उनके पिताजी हैं और ये उनके पुत्र जी हैं। चार वर्ष पूर्व है रेशियो फाइव रेशियो थ्री। ये कब का है सर? कहिएगा चार वर्ष पहले का, चार वर्ष पहले का रेशियो है। अब चार वर्ष के बाद उनका आयु का अनुपात तीन अनुपात दो हो गया। चार वर्ष के बाद आयु का रेशियो तीन अनुपात दो कब का हो गया? चार वर्ष के बाद। अच्छा, ऐसे सवालों में हम आपको बताए थे कि ब्रह्मास्त्र मेथड लगाइएगा, और ब्रह्मास्त्र का मतलब कि रेशियो का अंतर समान हो। अंतर क्या हो? समान। अंतर समान करिए तो पांच और तीन का अंतर यहाँ दो, तीन और दो का अंतर एक, अंतर समान नहीं है। अंतर समान नहीं है तो हम आपको समान करने के लिए बताए हैं कि नीचे के अंतर से ऊपर और ऊपर के अंतर से नीचे, यदि अनुपात का अंतर समान नहीं हो तो नीचे वाले अनुपात के अंतर से ऊपर गुना करेंगे और ऊपर वाले अनुपात के अंतर से नीचे गुना करेंगे, तो अंतर नीचे वाला एक, ऊपर ज्यों का त्यों, ऊपर में अंतर दो है, नीचे गुना कर दिए तो छः अनुपात चार। ऊपर वाले अनुपात का अंतर दो था, नीचे गुना कर दिए छः और चार। अब कट गया रेशियो, अब छः और चार रहा। पाँच से छः अनुपात में एक का अंतर, यहाँ तीन से चार अनुपात में एक का अंतर, अनुपात में एक लेकिन वर्ष में आठ वर्ष का अंतर, क्योंकि समान कंडीशन में घटता है, अपोजिट कंडीशन में जुटता है। यदि दोनों प्लस है तो घट जाएगा, यदि दोनों का दोनों माइनस है घट जाएगा, एक माइनस एक प्लस है जुट जाएगा, एक माइनस एक प्लस है जुट जाएगा। समान कंडीशन में घटता है, अपोजिट कंडीशन में जुटता है। एक बराबर आठ वर्ष, मान किसका निकालना है? पिता का वर्तमान आयु, और पिता अनुपात में कितने हैं इनके? तो कहिएगा पिता अनुपात में पाँच है सर। एक का मान आठ वर्ष तब पाँच का मान हो गया चालीस वर्ष। चालीस वर्ष इनके पिताजी चालीस वर्ष के थे चार वर्ष पहले, अभी वर्तमान में कितना वर्ष के होंगे? चार वर्ष हम ऐड कर दिए तो इनका वर्तमान में चौवालीस वर्ष, ऑप्शन नंबर सी। बहुत सारे लोग छः में मान रखेंगे तो छः में मान रख दीजिएगा, एक का मान आठ तो छः का मान अड़तालीस, ये अड़तालीस वर्ष के इनके पिताजी हो जाएंगे चार वर्ष के बाद। अभी कितना वर्ष के हैं? तो अभी वर्तमान में चौवालीस वर्ष। Option number C is right answer. Option number C आया था, आया था आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी आया था। अगले नंबर सवाल छः के बाद सात पर आ जाइए। सात नंबर सवाल को पढ़िए और आंसर करिए। सात नंबर सवाल पढ़ना है और आंसर करना है सर, सिर्फ आंसर नहीं करना, पढ़ना भी है और आंसर भी करना। क्विकली आंसर करिए सात नंबर सवालों का।
कीजिए आंसर। आपसे पढ़कर हमारा मैथ अच्छा हो गया है सर, thanks. सबका मैथ अच्छा हो जाएगा। जो मैथ से पीड़ित है उनका डरना अब नहीं है, अब हुआ है सामना, अब होगा टक्कर की लड़ाई। घबरा रहे हैं क्यों? एक व्यक्ति की आय एवं बचत का अनुपात एक माह में सात अनुपात पाँच है। सबसे पहले इसका आय के बारे में हम लोग, इतना बड़ा इतना बड़ा कौन कर रहा है comment sir? Topic wise, topic wise भी होगा यहाँ। हम लोग अभी पूरा टॉपिक वाइज से अच्छा है, टॉपिक वाइज और कॉन्सेप्ट से अच्छा है सेट लगाना। सेट लगाने से क्या है कि मात्र एक से घंटा, एक से सवा घंटा में पूरा का पूरा टॉपिक एक साथ रिवाइज होता है। तब ये एग्जाम ओरिएंटेड है सर। ये बिहार में अभी जितने एग्जाम होने वाले हैं, जैसे बिहार एसएससी हो, दरोगा हो, बिहार पुलिस हो, या तो टीचर वाले हो, सबके लिए बेनिफिट है। एक दो के लिए नहीं, सभी लोगों के लिए बेनिफिशियल है। और सब है प्रीवियस क्वेश्चन है, कोई अपना क्वेश्चन नहीं है, प्रीवियस क्वेश्चन। तो हम लोग को आय का मान निकालेंगे तो आप जानते हैं कि आय बराबर होता है सर बचत, आय बराबर खर्च प्लस बचत, आय बराबर खर्च प्लस बचत मतलब इनकम बराबर एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग होता है। कहिएगा यस सर। और अगर हमें दे रखा है क्या, तो आय और बचत दे रखा है, आय और बचत का रेशियो दिया है कि आय अनुपात बचत, तो आय और बचत का अनुपात कितना है, कहिएगा सात अनुपात पाँच। सर आप बताइए कि सात रुपया कमाया, पाँच रुपया बचाया है, तो खर्चा कितना किया होगा? कहिएगा खर्चा किया है दो रुपया, क्योंकि खर्च बराबर होगा आय माइनस बचत। खर्च का जब आप मान निकालिएगा तो खर्च बराबर आय माइनस बचत होगा। आय में से बचत को घटा दीजिए तो खर्च होगा। तब आय माइनस बचत, सात में से पांच गया दो, तो किसी भी व्यक्ति का आय, बचत और खर्च का रेशियो निकाल दिए, यदि वह वार्षिक बहत्तर हजार रुपया खर्च करता है तो उनका मासिक आय निकालना है। ये वार्षिक दे रखा है, ध्यान में रखना है। ये वाले दिया है वार्षिक खर्च और हम लोग का निकालना है मासिक आय। तो मासिक खर्च हम निकालने जा रहे हैं सर। वार्षिक का मतलब बारह माह का खर्च है, वार्षिक का मतलब एक वर्ष और एक वर्ष का मतलब बारह माह, और बारह माह में खर्च कर रहा है कितना, बहत्तर हजार रुपया, बहत्तर हजार खर्च कर रहा है। तो एक माह में कितना खर्च करेगा, बारह से भाग कर देंगे, एक माह में छह हजार। छह हजार समझ में आया ना, बहत्तर हजार में बारह से भाग कर दिए। कोई व्यक्ति बारह माह में खर्च करता है बहत्तर हजार, तो एक माह में कितना खर्च करेगा, कहिएगा एक माह में खर्च करेगा छह हजार। एक माह में छह हजार खर्चा किया है, तो एक माह में खर्च है अनुपात में दो, दो का मान छः हजार है तो एक बराबर कितना हो जाएगा? तीन हजार। और एक का मान जब तीन हजार है तो हमें सात का मान निकालना है, तो सात तिया कितना हो गया? इक्कीस हजार। वो व्यक्ति का मासिक वेतन इक्कीस हजार का है, ऑप्शन नंबर ए। मासिक वेतन कितना है कहिएगा, वो व्यक्ति का मासिक वेतन इक्कीस हजार आया था, इक्कीस हजार। वार्षिक से तो नहीं तुलना कर दिए थे? कितने लोग हैं जो वार्षिक से ही तुलना कर दिए थे जी? दो कहां से आ रहा है सर? दो देखिए कहां से आया। खर्च जब हम लोग निकालेंगे तो आय कितना है? सात, सात रुपया आय, सात रुपया कमाया है और पांच रुपया बचाया है, तो सात में से पांच घट गया दो। दो कहां से आया? कमाया कितना? तो व्यक्ति कमा करके लाया सात रुपया, बचत कितना किया? पांच रुपया, तो सात में से पांच, खर्चा कितना हो गया? दो रुपया का खर्चा, दो रुपया का। यही हम लोग छह हजार कहाँ से लाए? एक वर्ष का मतलब बारह माह, बारह माह का मतलब बहत्तर हजार, तो एक माह छह हजार, दो का मान छह हजार, एक बराबर तीन, सात बराबर इक्कीस हजार। अगला नंबर आठ नंबर सवाल का आंसर करिए और सभी लोगों का सही आंसर आना चाहिए। वार्षिक तुलना करने पर आंसर नहीं मिल रहा है तो फिर बारह से भाग करेंगे ना। वार्षिक तुलना करने पर जो आंसर आया फिर उसमें बारह से भाग करेंगे तब आंसर आएगा, तब आएगा आंसर। बहुत सारे लोग कह रहा है कि तीन हजार कहाँ से आया? भैया दो बराबर छह हजार है। कैसे कैसे सब लोग हैं बहादुर। दो का मान छह हजार तो एक बराबर छह हजार में दो से भाग कर दिए तीन हजार हो गया, और एक बराबर जब तीन हजार तो सात बराबर इक्कीस हजार हो गया। जो वार्षिक डायरेक्ट तुलना किए हैं सात से गुना करिए फिर बारह से भाग करिएगा तब मासिक आएगा और एक माह का मान निकलेगा। इसका आंसर करके बताइए और वो भी क्विकली आंसर करना। कैसे आंसर करना है सर? क्विकली। सभी लोगों का आंसर सही आना चाहिए, एक दो लोगों का नहीं, सभी लोगों का। आया आंसर दो सौ पचासी। एक से नौ तक के सभी अंकों का वर्गों का योग। सर आपको सबसे पहले फॉर्मूला यहाँ क्लियर होना है, कमेंट करके बंद करिए और बात को एक बार फॉर्मूला पर ध्यान रखना। पहला जो हम फॉर्मूला लिख रहे हैं n into n plus one by two, किसका फॉर्मूला है कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। दूसरा formula n into n plus one और इंटू का two n plus one by two, और तीसरा फॉर्मूला है तीसरा formula n into n plus one by two का होल स्क्वायर, होल स्क्वायर। चौथा फॉर्मूला हम लोग लिख रहे हैं, चौथा, चौथा फॉर्मूला है n into n plus one और पांचवा फॉर्मूला है एन स्क्वायर, एन स्क्वायर। पांचवा के बाद छठा फॉर्मूला हम लिख रहे हैं n into n plus one into n plus two by six, six. ये सब आपको सबको पता है जो हम फॉर्मूला लिखे ये किसका किसका है। सिर्फ फॉर्मूला याद नहीं रखना, फॉर्मूला के साथ साथ सब एक साथ पूरा याद रखना। तो आप कहिएगा कि sir n into n plus one ये प्राकृतिक संख्या का फॉर्मूला है, सम ऑफ नेचुरल नंबर, प्राकृतिक संख्या, प्राकृतिक संख्या का योग का फॉर्मूला है, प्राकृतिक संख्या का योग। और ये वाले है प्राकृतिक संख्या के, प्राकृतिक संख्या के वर्गों का योग है, प्राकृतिक संख्या के वर्गों का योग। और ये जो तीसरा है वो प्राकृतिक संख्या के घनों का योग है, प्राकृतिक संख्या के घनों का योग, प्राकृतिक संख्या के घनों का योग। कहिएगा यस सर, मामला ये भी क्लियर है, प्राकृतिक संख्या के घन का योग। ये है सम संख्या का योग, सम संख्या का योग का फॉर्मूला है। और ये वाले विषम संख्या के योग का फॉर्मूला है, विषम संख्या का योग। और ये जो है ये है सम या विषम संख्या के वर्गों का योग, सम या विषम संख्या के वर्गों का योग, विषम संख्या के वर्गों का योग, सम या विषम संख्या के वर्गों का योग का फॉर्मूला। एक और फॉर्मूला है छठा के बाद सातवां याद रखिएगा। आपको लिखाए थे कि A plus B into B plus B minus A और प्लस ओ वन बाई टू। ये है बीच से प्राकृतिक संख्या के योग, ये है बीच से प्राकृतिक संख्या का योग सर, बीच से प्राकृतिक संख्या का योग, प्राकृतिक संख्या का योग। पहला वाला जो प्राकृतिक संख्या का फॉर्मूला था एक से स्टार्ट होगा तो, और ये बीच से स्टार्ट होगा तो प्राकृतिक संख्या का फॉर्मूला है प्राकृतिक संख्या का योग। सभी लोग आराम से छाप लीजिए, और नहीं छापना है तो एक बार क्या कर लेना है, इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका ले लिए स्क्रीनशॉट। ये यहाँ बाई टू क्यों लिख दिए, एक मिनट सर, ये बाई टू कैसे, ये तो बाई सिक्स होगा, बाई टू नहीं, n into n plus one into two n plus one by six, यहाँ बाई सिक्स होगा, वहाँ by two by six by ठीक एक बार देख लेते हैं, n into n plus one by two, n into n plus one, two n plus one by six और n into n plus one, n square, n square plus by six यहाँ भी है, लेकिन यहाँ ए पी सीरीज में है, a plus b, b minus a plus one by two, यहाँ बाई सिक्स होगा, बाई टू नहीं, बाई सिक्स। अब स्क्रीनशॉट लीजिए, बाई सिक्स करके लीजिए। क्लियर? आगे बढ़ें, बढ़ जाइए और अगला नंबर सवाल का इसका आंसर करिए। एक से नौ तक के सभी अंकों के वर्गों का योग, मतलब एक के स्क्वायर, दो के स्क्वायर, कहाँ तक का स्क्वायर निकालना है, नौ का। अब हम लोग यहाँ से फॉर्मूला लगाएंगे n into n plus one into का two n plus one by six. N के स्थान पर नौ देंगे तो नौ दे दिए, नौ और एक दस हो गया, नौ दूना अठारह और एक उन्नीस बट्टे कितना हो गया छः, छः से कट गया नब्बे पंद्रह बार में, और पंद्रह में हम लोग उन्नीस से गुना करेंगे तो उन्नीस पंचे पंचानवे पाँच हासिल नौ, और उन्नीस और नौ कितना हो गया अट्ठाईस, दो सौ पचासी। दो सौ पचासी वाले सभी लोग एक बार मुस्कुरा जाइए, दो सौ पचासी वाले सभी लोग एक बार क्या कर जाना है, मुस्कुरा जाना है। क्लियर? आंसर करिए। ये है नौ नंबर सवाल का आंसर किया जाए। नौ नंबर सवालों का सभी लोगों का आंसर सही आना चाहिए। नौ नंबर सवाल क्विकली सभी लोगों का आंसर करिए, करिए आंसर। बारह हजार व्यक्तियों के समूह जिसमें कैप्टन एवं सैनिक शामिल हैं, एक रेल में यात्रा कर रहे हैं, प्रत्येक पंद्रह सैनिक पर एक कैप्टन है, तो समूह में कैप्टन की संख्या कितनी है? कैप्टनों की संख्या आप लोग को क्विकली निकालना है कि कैप्टन की संख्या कितनी होगी। क्विकली आया। ऐसे सवाल को क्या आप बना सकते हैं? स्क्रीनशॉट, अभी क्वेश्चन को स्क्रीनशॉट लेगा, पीछे वाला स्क्रीनशॉट के एका पर एक बहादुर है, इसके पीछे वाला ये ले लीजिए स्क्रीनशॉट, होड़ हट गया स्क्रीन से। अच्छा, स्क्रीन से जब हट जाएंगे तो पढ़ाएंगे कैसे? अच्छा कोई बात नहीं, ले लीजिए, ले लीजिए। सब अपना पिकुलियर ही है, ये कोई बिना पिकुलियर के है नहीं। बाद में नहीं ले सकता था वीडियो को रोक करके, अभी तुरंत इसे लेना है। ले लिए होंगे। अब आ गए, आ जाइए और इस सवाल का आंसर करिए, सवालों का आंसर करिए।
किया जाए आंसर। ये बहुत सारा लोग पेन कॉपी लेकर के नहीं लगता है रजाई में बैठ करके पढ़ रहा है। देखिए ना सर, पेन कॉपी लेकर के ईमानदारी से बना करके ये सब छोटा छोटा सवाल बनाना है, फिर आगे बढ़ना है, फिर बनाना है, तब ना मनोबल भी आगे बढ़ेगा कि नहीं सर खुद से भी बनाते हैं। pdf कहाँ से मिलेगा सर? pdf के लिए टेलीग्राम लिंक दिया है और टेलीग्राम लिंक है जो डिस्क्रिप्शन में है, उसे ज्वाइन कर जाइएगा। जो टेलीग्राम लिंक से नहीं ज्वाइन करना चाहते हैं वो टेलीग्राम पर जाइएगा और P.K Sir maths official search करिएगा, P.K Sir maths official, तब वहाँ टेलीग्राम group रहेगा और उसको ज्वाइन कर जाइएगा। ऐसे लिंक दिया हुआ है, इतना सोचने की आवश्यकता ही नहीं है। इसका आंसर आना स्टार्ट हुआ पचहत्तर पचहत्तर, किसी को अस्सी हो रहा है, किसी को पचहत्तर हो रहा है, किसी को कुछ आ रहा है, किसी का कुछ आ रहा है। आगे बढ़ें। यहाँ बारह सौ व्यक्तियों के समूह में कैप्टन एवं सैनिक शामिल हैं। कह रहा है कि एक रेल में यात्रा कर रहे हैं, प्रत्येक पंद्रह सैनिक पर एक है कैप्टन। तो हम लोग यहाँ प्रत्येक पंद्रह सैनिक पर एक कैप्टन, तो आप कहिएगा कि सैनिक कितना है? सैनिक और कैप्टन, तो आप कहिएगा पंद्रह सैनिक पर एक कैप्टन, पंद्रह सैनिक है तो टोटल कैप्टन कितना है? एक। पंद्रह सैनिक तो टोटल कैप्टन कितना है? पंद्रह सैनिक तो कैप्टन एक है। पंद्रह सैनिक तो कैप्टन एक, एक होगा कैप्टन। अब सबका सही आंसर आना चाहिए। फिर बीस अस्सी पचहत्तर पर अटका। पंद्रह सैनिक पर एक कैप्टन है तो पंद्रह सैनिक और एक कैप्टन हम लोग लिखे हैं, तो पंद्रह और एक टोटल कितना हो गया? सोलह। अनुपात में सोलह बराबर टोटल कितना है? बारह। बारह सौ, टोटल बारह सौ है सर। सोलह बराबर बारह सौ है सर, तो आप एक का मान नहीं निकाल दीजिएगा क्या? बारह सौ में भाग कर देंगे सोलह से, तो कितना बार में कट गया? पचहत्तर बार में। सोलह संते एक सौ बीस पचहत्तर। कैप्टन का मान निकालना है तो पचहत्तर एक से गुना कर दिए, यहाँ हो गया पचहत्तर। कैप्टन पचहत्तर और पचहत्तर वाले सही जवाब रहा, अस्सी वाले नहीं। कैसे कैसे सब लोग हैं जी, ओल झोल सब आंसर कर देते हैं। पचहत्तर वाले सही हैं, पचहत्तर वाले लोग सही आंसर हुआ। सब अस्सी करके देखिए ना मुस्कुरा रहा है। पचहत्तर भैया मेरे पचहत्तर।
सेवेंटी फाइव। नौ के बाद दस पर आ जाइए। दस नंबर सवाल चक्रवृद्धि ब्याज से है और सभी लोगों का आंसर सही होना चाहिए। सही लोगों का, सभी लोगों का आंसर सही होना चाहिए। बढ़े आगे। कितने वर्षों में रुपया दस हजार, एक हजार दस पर, ये तो डायरेक्ट हम कह देंगे कि सर ये हो गया तीन, तीन वर्ष हो गया। कहिएगा कैसे तीन वर्ष हो गया, कैसे तीन वर्ष हुआ, कैसे हुआ तीन वर्ष आया आप लोगों का तीन वर्ष, कैसे तीन वर्ष हुआ पता चला? क्या बताने की जरूरत है कि तीन वर्ष कैसे हुआ? हमें तो नहीं लग रहा है कि बताने की जरूरत भी है कि तीन वर्ष कैसे हुआ। कैसे हुआ बात को समझ लीजिए। सबसे पहले हम जानते हैं सर कि ए बराबर होता है P into O one plus R बटे सौ के पावर एन। कहिएगा बिल्कुल क्लियर है सर। और ए बटे पी बराबर हम लोग लिखेंगे ओ वन प्लस आर बटे सौ के पावर एन। ए का मान कितना है कहिएगा, ए का मान है सर तेरह सौ इकतीस, तेरह सौ इकतीस। पी का मान कितना है एक हजार, एक हजार है। और एक प्लस आर का मान कितना है दस, दस बटे सौ के पावर एन है। दस, दस सौ से कट गया दस बार में, हम लिखेंगे तेरह सौ इकतीस और बटे का एक हजार बराबर दस और एक ग्यारह बटे दस के पावर एन। एन सर यहाँ दस है तो हम लोग बेस को जब भी तुलना करना है तब बेस को तुलना करेंगे। दस से एक हजार दस का क्यूब है, या आप डायरेक्ट लिखिएगा कि ग्यारह सौ इकतीस है ग्यारह बटे दस का क्यूब, ग्यारह बटे दस का क्यूब है तेरह सौ इकतीस बटे एक हजार, और यहाँ भी ग्यारह बटे दस के पावर एन है। बेस समान पावर बराबर पावर समान बेस बराबर, बेस समान है तो पावर को बराबर कर दिए एन बराबर तीन वर्ष। ऑप्शन नंबर डी, एन का मान कितना वर्ष हो गया कहिएगा एन बराबर तीन वर्ष हो गया, एन बराबर तीन वर्ष, जो सभी लोगों का सही जवाब रहा। अगले नंबर सवाल दस के बाद ग्यारह, दूध एवं पानी का अनुपात अट्ठासी लीटर मिश्रण में क्रमशः सात अनुपात चार है, पानी की और कितनी मात्रा मिलाई जाए कि यह अनुपात क्रमशः दो अनुपात तीन हो जाए। सर मिक्सचर एलिगेशन का कॉन्सेप्ट है, मिक्सचर का कॉन्सेप्ट में बताए हैं कि जिसका मान मिलाया जाएगा उसको छोड़िएगा, बाकी को आपस, आपस में बराबर करिएगा। तब यहाँ मिल्क और वाटर का रेशियो है, और मिल्क और वाटर का रेशियो कितना है सर सेवन रेशियो फोर, मिल्क और वाटर का रेशियो सेवन रेशियो फोर है, और अब हो गया मिल्क और वाटर का रेशियो टू रेशियो थ्री।
सेवन रेशियो फोर से हो गया टू रेशियो थ्री। क्या मिलाया गया है, मिलाने वाले को हम लोग देखेंगे। कह रहा है कि कितनी मात्रा में कितनी मात्रा और पान, कितनी मात्रा मिलाई जाए, क्या है अनुपात पानी, पानी की कितनी मात्रा मिलाई जाए, तो पानी को छोड़कर दूध को बराबर, ऊपर दूध सात नीचे है दो, तो ऊपर में दो से गुना करेंगे और नीचे में सात से गुना करेंगे, दूध को बराबर कर दिए, दो से गुना कर दिए तो चौदह अनुपात आठ आया, और यहाँ दो से गुना कर दिए तो चौदह अनुपात इक्कीस, सात से गुना कर दिए चौदह और इक्कीस। अब टोटल दूध बराबर हो गया, यहाँ भी दूध कितना है कहिएगा चौदह, यहाँ भी चौदह, लेकिन चौदह और आठ कितना हो गया कहिएगा चौदह और आठ बाईस, अनुपात बाईस बराबर अट्ठासी लीटर दे रखा है, अट्ठासी लीटर टोटल दे रखा है, बाईस बराबर अट्ठासी लीटर, तब एक बराबर कितना लीटर हो गया चार लीटर, एक का मान चार, पानी पहले आठ था अब हो गया इक्कीस, आठ से इक्कीस कितना वृद्धि हुआ है कहिएगा अनुपात तेरह का वृद्धि हुआ है, एक बराबर चार लीटर तो तेरह बराबर कितना लीटर हो गया बावन लीटर, बावन लीटर पानी और मिलाने की आवश्यकता है, कितने लीटर पानी और मिलाना है बावन लीटर, आया था बावन लीटर आप सभी लोगों को, बावन लीटर पानी और मिलाने की आवश्यकता है, सभी लोगों को बावन आया था। एक बार और समझना है समझ लीजिएगा, मिल्क और वाटर का रेशियो सेवन रेशियो फोर, अब यहाँ टू रेशियो थ्री, हमें दूध मिलाया तो दूध छोड़कर पानी को बराबर करेंगे और पानी मिलाया तो पानी छोड़ करके दूध को बराबर करेंगे। यहाँ हम लोग को पानी छोड़ दिए, दूध बराबर किए तो दूध बराबर किए, नीचे वाले से ऊपर और ऊपर वाले दूध के मान से नीचे गुना किए, चौदह आठ चौदह इक्कीस, चौदह और आठ बाईस बराबर अट्ठासी, एक बराबर चार, पानी पहले आठ था अब हो गया इक्कीस, कितना बढ़ा तेरह, एक का मान चार है, तेरह का मान बावन लीटर, ऑप्शन नंबर डी। ग्यारह के बाद बारह नंबर सवाल का आंसर करिए, सभी लोगों का आंसर सही होना चाहिए और वो भी बारह नंबर सवाल का सभी का आंसर। देखिए तो क्या आप आंसर कर सकते हैं, क्या आप आंसर कर सकते हैं? तो आंसर कर सकते हैं तो करिए। कोई धनराशि साधारण ब्याज की दर से चार वर्ष में दो गुना हो जाता है, यह कितने वर्षों में चार गुना हो जाता है? कितने वर्षों में चार गुना? यहाँ भी दो फॉर्मूले आप याद रखिएगा, एस आई से रेशियो से भी आपको बनाने के लिए बताएं। डायरेक्ट फॉर्मूला याद रखिएगा तो N one minus O one बटे का टी वन बराबर N two minus O one बटे टी टू, यह बेसिक से रेशियो से ही आता है। या बताए थे कि N one minus O one बटे आर वन होगा या तो N two minus O one बटे are to.
आर निकालना है तो आर वन आर टू से भाग, टी निकालना है तो टी वन और टी टू से भाग करेंगे। हमें कोई धनराशि साधारण ब्याज की दर से चार वर्ष में दुगनी हो जाती है तो आप कहिएगा कि N one minus O one बटे का टी वन और बराबर में हो गया N two minus O one बटे का टी टू। कितना गुना हो जा रहा है? दो गुना, तो दो माइनस एक बटे का चार। अब कितना गुना कितने वर्षों में चार गुना हो जाएगा तो चार माइनस एक बट्टे का टी टू। अच्छा दो में से चार गया तो एक बट्टे चार बराबर चार में से एक गया तो तीन बट्टे का टी टू हो गया। क्रॉस गुना कर दिए तो टी टू बराबर बारह वर्ष, और बारह वर्ष किस ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर डी आया था। ऑप्शन नंबर डी में बारह वर्ष आया था, आया था। वाह, तो दिल गार्डन गार्डन आप लोग कर देते हैं कभी कभी जी, गजब, सबका सही जवाब रहा। बारह के बाद तेरह पर आ जाइए। तेरह नंबर टाइम एंड वर्क से सवाल है, कह रहा है किसी कार्य को छह दिनों में, बी और सी क्रमशः दस और बारह दिनों में, वे दो दिन तक एक साथ काम करते हैं, चल जाते हैं ए और सी, फिर शेष काम को पूरा करने में बी को कितना समय लगेगा। टाइम एंड वर्क का सवाल है, और कभी भी ऐसा आप लोगों को टाइम एंड और वर्क का सवाल आए तो टाइम एंड वर्क के सवाल में आपको क्या करना है, सबसे पहले एलसीएम ले लेना है। एलसीएम ले लीजिए, ए किसी काम को कितना दिनों में किया, छह दिनों में, बी अकेला कितना दिनों में, तो दस दिनों में, और सी अकेला कितना दिनों में, तो सी अकेला बारह दिनों में। एलसीएम ले लीजिए, बारह से कटे, दस से कटे और छह से कटे, साठ आ गया। टोटल वर्क हो गया साठ। टोटल वर्क साठ है, छह दिन में किया है साठ काम, तो एक दिन में करेगा दस काम, दस दिन में साठ काम तो एक दिन में छह काम, बारह दिन में साठ काम तो एक दिन में पांच काम, तीनों मिल गया और दो दिन तक काम किया। A plus B plus C, एक दिन में तीनों मिल जाएगा तो छः और दस सोलह और पाँच इक्कीस, एक दिन में इक्कीस काम तो दो दिन में कितना काम कर चुका है, बयालीस। शेष कितना काम बचा है, कहिएगा सर साठ में से बयालीस काम हो गया है तब बचा हुआ काम कितना है, अठारह। अठारह काम शेष है, इसमें से कौन चला जा रहा है, ए और सी, इसमें से ए भी चला जाएगा सी भी चला जाएगा, तो शेष काम बी करेगा अठारह के क्षमता से, अठारह काम बी छह के क्षमता से करेगा, तो शेष काम कितने दिनों में कंप्लीट होगा, तीन दिनों में, ऑप्शन नंबर डी। शेष काम कंप्लीट होगा तीन दिन में सर। शेष काम कितने दिनों में कंप्लीट होगा, तीन दिनों में शेष काम कंप्लीट होगा। सभी का सही जवाब रहा। तेरह के बाद चौदह नंबर सवाल का आंसर करिए। चौदह नंबर सवाल एवरेज का है, सभी लोगों का चौदह नंबर सवाल सही होना चाहिए। चौदह नंबर सवाल कहा कि छह पुरुष का औसत वजन एक किलोग्राम वृद्धि हो जाती है जब एक नए व्यक्ति को शामिल किया जाता है जिसके बदले में साठ किलोग्राम वजन वाले व्यक्ति को बाहर किया गया था। नए व्यक्ति का वजन क्या है, तो साठ किलो वाले का बाहर किया था तो साठ केजी का आता। कमेंट बंद, बात को समझिए। अगर साठ केजी वाला गया और साठ केजी वाला ही आता तो एवरेज में कमी और वृद्धि नहीं होता, आप देखिए कि एवरेज में कमी हुआ है कि वृद्धि हुआ है। अगर एवरेज में कमी होता तो हम कहते कि 60 से कम वाला आया है, और एवरेज में वृद्धि हुआ है इसका मतलब 60 से ज्यादा वाला आया है। तो एवरेज में वृद्धि है, वृद्धि है तो 60 से ज्यादा वाला आया है। एक पर कितना वृद्धि? छः, एक पर एक, एक केजी का, एक पर एक केजी का, तो छः पर कितना वृद्धि? छः केजी। एक पर वृद्धि है एक केजी, छः व्यक्ति है तो छः पर वृद्धि छः केजी का हो गया, तो 60 प्लस छः कितना केजी? कहेगा छियासठ केजी, और छियासठ केजी ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया? ऑप्शन नंबर बी, छियासठ केजी ऑप्शन बी। चौदह के बाद पंद्रह नंबर सवाल का आंसर करिए, रेशियो का सवाल है और पंद्रह नंबर सवाल सबका सही आंसर आना चाहिए। ए टू जेड का, एक दो लोगों का नहीं, सभी लोगों का सही आंसर होना चाहिए। एनी how आया आंसर? क्या बना पाइएगा इस सवाल को? बना पाइएगा सर? सोलह सौ तिरासी की राशि एबीसी के मध्य वितरित किया गया है। ए का एक बटा दो भाग, बी का एक बटा तीन भाग, सी का एक बटा चार भाग क्रमशः बराबर है। तब बी की कुल राशि निकालनी है कि बी की कुल राशि कितनी है। बी की कुल राशि निकालना है कि बी का कुल राशि कितना है। तो बी का कुल राशि हम लोग निकालने जा रहे हैं। ए का एक बटे दो भाग, तो ए का एक बटा दो भाग, बी का एक बटा तीन, सी का एक बटा चार भाग क्रमशः बराबर है। तो एक बटा दो और बी का एक बटा तीन भाग और सी का एक बटे चार भाग बराबर है। हम आपको बताए थे कि यदि बहुत सारा बराबर में आ जाए और बटा में आता है वही रेशियो होता है। पहला का एक बटा दो, दूसरा का एक बटा तीन, तीसरा का एक बटा चार भाग बराबर है। बी का कुल राशि निकालना है। यदि बटा में बराबर है तो जो बटा में होता है वही रेशियो होता है। वही रेशियो ए का अनुपात में दो, बी का अनुपात तीन और सी अनुपात में चार है। टोटल दो और तीन पाँच, पाँच और चार नौ हो गया अनुपात में। अनुपात का योग नौ, लेकिन टोटल योग है कितना? सोलह सौ तिरासी। सोलह सौ तिरासी अनुपात एक का जब हम लोग मान निकालेंगे तब एक सोलह सौ तिरासी नौ से काटने जा रहे हैं। नौ से कट गया एक बार में, बाकी बचा कितना? नौ अंठे बहत्तर। फिर नौ से कितना बार में कट गया? नौ संते तिरसठ, एक सौ सतासी। नौ से एक बार में सात हो गया अठहत्तर, नौ अंठे बहत्तर, छः, नौ संते तिरसठ, एक सौ तिरासी। बी का कुल राशि निकालना है। एक का मान हम एक सौ तिरासी लाए, बी अनुपात में तीन है, एक सौ तेरा, एक सौ सतासी में तिरासी नहीं, एक सौ सतासी, एक सौ सतासी में तीन से जब हम लोग गुना कर दिए तो सातिया इक्कीस का एक हासिल रहा दो, अठारह तिया चौवन और दो कितना हो गया कहिएगा छप्पन, पाँच सौ इकसठ। Option number B is right answer. आया था पाँच सौ इकसठ। ये भैया मेरे आप सभी लोगों को पाँच सौ इकसठ आया था, वह पाँच सौ इकसठ। अगला नंबर सवाल सोलह पर आ जाइए। ए और बी अकेला किसी कार्य को 10-15 दिनों में पूरा कर सकते हैं। उन्होंने एक साथ मिलकर काम प्रारंभ किया, किंतु समाप्त होने से दो दिन पहले एक कार्य छोड़कर चला गया। कार्य कितने दिनों में पूरा होगा? ये कार्य समाप्त होने से पहले जा रहा है और आप जानते हैं कि अगर कोई भी समाप्त पहले जाएगा तो होने नहीं देंगे। कोई भी कार्य समाप्त होने से पहले जाएगा, किसी भी परिस्थिति में उसे जाने नहीं देंगे। इस सवाल को हम आंसर सभी को आते देखना चाहते हैं। सभी लोग आंसर करिए, सभी लोग थोड़ा सा समय लीजिए, आंसर करिए। टाइम का तो हम लोग चिंता करेंगे नहीं, टाइम कुछ भी हो, टाइम का नहीं, आराम से थोड़ा सा समय ले लेंगे, लेकिन बढ़िया से हम लोग डिस्कस करेंगे। ऐसा ना कि आए देखा चेला यस गुरुजी, नहीं चेला के समझ में आया नहीं गुरु के समझ में आया। आराम से थोड़ा सा समय लें, डिस्कस करते हुए आगे हम लोग निकलेंगे। ये तथा बी अकेले किसी कार्य को 10 दिन 15 दिन में पूरा कर सकता है। उन्होंने एक साथ मिलकर कार्य प्रारंभ किया, किंतु कार्य समाप्त होने से दो दिन पहले चला गया है। हम कहेंगे कि ऐसे सवाल में किसी को भी पहले जाने नहीं देंगे, सबसे पहले उसे रिक्वेस्ट करेंगे। अगर रिक्वेस्ट से माना तो सही है और नहीं माना तो कोपचे में बुलाकर बलपूर्वक काम करवाएंगे। और बलपूर्वक काम हम उसे एक्स्ट्रा काम बोलते हैं। बलपूर्वक काम को कैसा काम कहते हैं? एक्स्ट्रा काम। कोई नया तरीका नहीं है। ए किसी कार्य को 10 दिनों में और बी उसी कार्य को 15 दिन में, एलसीएम ले लीजिए, 10 और 15 का एलसीएम कितना हो गया? कहिएगा 60। टोटल वर्क 60 हो गया। 10 से 60, तब एक में कितना कहिएगा? 10 दिन में 60 काम, एक दिन में 6 काम, 15 में 60, एक दिन में 4 काम। कौन काम समाप्त होने से पहले जाया? ए। ए को हम कोपचा में बुलाने की आवश्यकता है। ए को बुलाएं कोपचे में और बुला करके बलपूर्वक काम करवाएं। तो ए से बलपूर्वक हम काम करवाने जा रहे हैं। अगर ए बलपूर्वक ए से काम करवाएं तो ए एक दिन में 6 काम करेगा। दो दिनों तक बलपूर्वक काम, और बलपूर्वक काम एक्स्ट्रा काम कहलाता है। तब 12 काम एक्स्ट्रा हो गया। अब कुल काम कितना हो गया? 72। अब हो गया कुल काम 72 हो गया सर, 72 कुल काम हो गया। और 72 काम ए और बी शुरू से अंत तक करेगा। तो शुरू से अंत तक 72 काम ए और बी छः चार दस के क्षमता से करेगा। तो कट गया 36 और नीचे कट गया 5 से, और छत्तीस बटे पाँच को सात पूर्णांक एक बटे पाँच दिन लिखेंगे। सात पूर्णांक एक बटे पाँच दिन, ऑप्शन नंबर बी। अच्छा, ऑप्शन नंबर बी, बहुत सारे लोग ऑप्शन ए गड़बड़ कर दिए थे। अच्छा, 30 भी आ रहा था, कोई दिक्कत नहीं।
कोई दिक्कत नहीं, जब लिख दिए एलसीएम ना साठ तो काटेंगे नहीं, साठ पर भी हमें आंसर पर प्रभाव नहीं पड़ेगा, आंसर पर प्रभाव नहीं पड़ेगा सर, आंसर वही होगा सात पूर्णांक एक बटे तीन, लेकिन वास्तव में हमें एलसीएम तीस लाना चाहिए था, लिखा गया साठ, लिखा गया, आंसर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। क्षमता भी कट रहा था तीन और दो, तो यहाँ तीस आ जाता। इतना बात समझ में आया? कितने लोगों का आंसर आया था? एक बार और सर, एक बार और, तीस पर एक बार बताइए सर, तीस पर बताएं या साठ पर, बात एक ही है ना सर, तीस करिए या साठ करिए तो बात तो एक ही है। एलसीएम साठ लिख दिए तो भी कोई दिक्कत नहीं हुआ, लेकिन वास्तव में एलसीएम तीस होना चाहिए था। अब लिखा गया तो दिक्कत नहीं, एलसीएम हो गया तीस, टोटल वर्क तीस है और टोटल वर्क तीस है तो यहाँ क्षमता तीन और यहाँ क्षमता दो। कौन काम समाप्त होने से पहले जा रहा है? ए। जो काम समाप्त होने से पहले जाएगा उसे किसी भी परिस्थिति में हम लोग जाने नहीं देंगे। ए को हम बलपूर्वक काम करवाएंगे तो ए एक दिन में तीन काम, तो दो दिन तक बलपूर्वक काम करवाएं, छह काम होगा, छह काम हो गया तो कुल कितना काम हो गया? छत्तीस। अब शुरू से अंत तक ए और बी करेगा, छत्तीस काम करेगा, तीन और दो पांच के क्षमता से सात पूर्णांक एक बटे पांच दिन, तो भी आंसर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। सर साठ लीजिए या तीस लीजिए, आंसर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। अगला नंबर सवाल का आंसर करिए। ये सवाल नल और टंकी का है, ऐसे सवाल को देखते हैं क्या आप आंसर कर पाते हैं कि नहीं, आंसर कर पाते हैं कि नहीं, आंसर करिए। तो जो पहले जाएगा उसे हम जाने नहीं देंगे सर, किसी भी परिस्थिति में जो पहले जाएगा उसे हम लोग जाने नहीं देंगे, पहले उसे हम लोग बलपूर्वक काम करवाएंगे। कैसे? बलपूर्वक। तीन नल पी क्यू आर अलग अलग किसी हौज को क्रमशः बारह, पंद्रह, अठारह घंटा में पूरा कर सकते हैं। एक अन्य नल एस पूरे भरे हौज को बीस घंटा में खाली कर सकता है। चारों नल एक साथ खोल दिया जाए तो टैंक कितना देर में भरेगा? टैंक कितना देर में भरेगा? कहिएगा पी है और पी बारह घंटा में भर रहा है, और क्यूब है, क्यूब पंद्रह घंटा में भर रहा है, और आर है, आर अठारह घंटा में भर रहा है, और एस है जो पूरे हौज को बीस घंटा में खाली कर रहा है। आप एलसीएम लीजिए कि बारह से कटे, पंद्रह से कटे, छत्तीस से कटे और बीस से कटे, तब कहिएगा कि बारह, पंद्रह, छत्तीस, बीस से कटने वाला एलसीएम क्या होगा? एलसीएम, एलसीएम एक सौ अस्सी सब काट देगा ना, एक सौ अस्सी, तीन सौ साठ नहीं, एक सौ अस्सी, ऐसे तीन सौ साठ भी लेंगे प्रभाव नहीं पड़ेगा। बारह से एक सौ अस्सी पंद्रह बार में, पंद्रह से एक सौ अस्सी बारह बार में, अठारह से एक सौ अस्सी दस बार में, बीस से एक सौ अस्सी नौ बार में। माइनस क्यों लिखे? क्योंकि खाली करने वाला है, और खाली करने वाला है उसे हम लोग माइनस से डिनोट किए, माइनस ले लिए। अब कह रहा है चारों नल एक साथ खोलने पर टंकी कितने समय में भरेगा, तो चारों को एक साथ खोल दीजिए, P plus Q plus R और प्लस एस, एस खाली करने वाला है तो हम कहेंगे 12 और 15 27, 27 और 10 37, 37 खा भरा और 9 खाली किया, 37 भर रहा है 9 खाली कर रहा है, 37 में से 9 चला गया तब कितना हो गया सर 28, 28, ठीक है ना, 28, 37 में से 9 गया 28। अब टोटल 180 है, 180 लीटर 28 के क्षमता से भरेगा, तब हम लोग काट देते हैं, क्या कटने वाला है कहिएगा यस सर, 7 से 4 बार में और 45 से 4 बार में, 45 बटे 7 घंटा लगेगा, पूर्णांक में लाएं तो सात छंके बयालीस, छः पूर्णांक सात बटे तीन घंटा और छः पूर्णांक सात बटे तीन ऑप्शन नंबर सी। तो ऐसे सवाल कहीं भी आपको दिखाई देगा, सबसे पहले एलसीएम लीजिए, भरने वाला है तो जोड़ेंगे, घटाने खाली करने वाला है घटा देंगे, सबका सही आंसर आया। वाह, ये आ गया अठारह नंबर। अठारह नंबर सवाल का आंसर करिए। ये है रेशियो का सवाल और रेशियो में एज का सवाल आज दो गो मिल गया है। एज का सवाल है, किसका है एज, आंसर करिए, किया जाए आंसर। एज का सवाल है, कह रहा है कि कमला और सुषमा की वर्तमान आयु में अनुपात चार अनुपात पांच है, पांच वर्ष के बाद उनका आयु आठ अनुपात नौ होगा। कमला की वर्तमान आयु निकालना है। ये कमला दीदी है और ये सुषमा दीदी है, तो कमला और सुषमा का रेशियो चार रेशियो पाँच है। पांच वर्ष के बाद रेशियो आठ अनुपात नौ होगा। कब हो जाएगा कहिएगा पांच वर्ष के बाद। पांच वर्ष के बाद सर अनुपात के अंतर निकालिए तो, तो हम अनुपातों का जब अंतर निकालेंगे तब यहाँ है चार और यहाँ चार बराबर है, अनुपात का अंतर समान है सर। अगर अनुपात का अंतर समान नहीं रहता तो नीचे के अंतर से ऊपर गुना करते, ऊपर के अंतर से नीचे गुना करते। यदि अनुपात के अंतर समान नहीं रहेगा तो नीचे के अंतर से ऊपर, ऊपर के अंतर से नीचे गुना करेंगे। अनुपात में अंतर चार वर्ष में अंतर पाँच वर्ष, चार बराबर पाँच वर्ष है तो एक बराबर हो गया कितना पाँच बट्टे चार वर्ष, एक बराबर पाँच बट्टे चार वर्ष है। मान किसका निकालना है कमला का वर्तमान आयु, और कमला का जब वर्तमान आयु निकालेंगे तो कमला का चार में हम भाग चार में गुना कर देंगे, पाँच बट्टे चार से जब हम गुना करेंगे चार में तो चार से चार कट गया। कमला सिर्फ और सिर्फ पाँच वर्ष के है, मात्र पाँच वर्ष की कमला है। कमला दीदी कितना वर्ष की है कहिएगा पाँच वर्ष आया है, पाँच वर्ष।
आया है। सोलह नंबर का नौ दिन होगा सर, एक बार रिपीट कर दीजिएगा। सोलह नंबर, सोलह नंबर, सोलह नंबर, सोलह नंबर का नौ दिन, नौ दिन कैसे आएगा सर? कह रहा है कि ए और बी किसी कार्य को दस और पंद्रह दिन में करेगा और कार्य सब स्टार्ट हुआ है, लेकिन दो दिन पहले एक काम छोड़कर चला गया, तब पूरा कितना दिन में हुआ है? दो दिन पहले एक काम छोड़कर चला गया, कार्य कितने दिनों में पूरा होगा? दो दिन पहले चला गया है तो दो दिन और काम करेगा और एक्स्ट्रा काम ऐड होता है छः काम, तीस और छः छत्तीस काम, छत्तीस काम दोनों शुरू से अंत तक काम करेगा। ए प्लस बी छत्तीस काम तीन और दो पाँच से करेगा, सात पूर्णांक एक बट्टे पाँच दिन, सात पूर्णांक एक बट्टे पाँच दिन, दो और नहीं जोड़ देना, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। अठारह हो गया था ना, उन्नीस पर आ जाइए, उन्नीस नंबर सवाल का आंसर करिए, उन्नीस नंबर का आंसर करना है। आ जाए उन्नीस नंबर पर, और कैलकुलेशन इधर उधर मिस्टेक रहेगा तो धीरे धीरे खुद सुधार भी कर लेना है। कह रहा है कि 20 संख्या का औसत 22 है और पहली 11 संख्या और आखिरी 10 संख्या का औसत 23 और 21 है। ग्यारहवीं संख्या निकालना, तो इसका दो तरीका बताएंगे। पहला जो आपका तरीका है वो वेटेड एवरेज से डायरेक्ट बनाइएगा। पहला तरीका है कि 20 संख्या का एवरेज कितना है, कहिएगा 20 का एवरेज 22 है, तब 22 में जब हम लोग 20 से गुना करेंगे 440 हो जाएगा। और आखिरी दस, आखिरी दस संख्या का जो एवरेज है वो दे रखा है तेईस, तो तेईस में दस से गुना कर दिए तब दो सौ तीस हो गया। और आखिरी के बाद आखिरी कितना है ग्यारह, पहले संख्या पहली ग्यारह का, एक मिनट गड़बड़ कर दिए, पहले ग्यारह का है, आखिरी दस पहले ग्यारह, तब पहले ग्यारह का एवरेज तेईस है, तेईस में ग्यारह से गुना कर दिए, ग्यारह तिया तैतीस, ग्यारह दूना बाईस और तीन पच्चीस। फिर आखिरी दस संख्या का एवरेज कितना दे रखा है, आखिरी दस का इक्कीस, इक्कीस में दस से गुना कर दिए तो दो सौ दस ऐड कर दिए तो दो सौ दस प्लस दो सौ तिरपन कितना हो गया है चार सौ तिरसठ, और चार सौ तिरसठ में चार सौ चालीस को घटा दिए तो चार सौ तिरसठ में चार सौ चालीस चला गया, कितना हो गया तेईस। ग्यारहवीं संख्या कितना है कहिएगा, ग्यारहवीं संख्या तेईस है सर, ग्यारहवीं संख्या तेईस, ऑप्शन नंबर सी। ग्यारहवीं संख्या कितना है तेईस, ग्यारहवीं संख्या तेईस है। अब आगे हम लोग सेकंड वाले तरीका को समझेंगे। सेकंड वाले जो तरीका है हम आपको बताए थे कि ओवरलैपिंग का सवाल है, ओवरलैपिंग सेकंड है ओवरलैपिंग का केस।
ओवरलैपिंग का केस है। किसका केस है? ओवरलैपिंग का। और ओवरलैपिंग का केस में हम आपको बताए हैं कि साइन चेंज नहीं होगा। एक होता है मिसिंग और एक होता है ओवरलैपिंग। ओवरलैपिंग के केस में साइन को चेंज हम लोग नहीं करेंगे। जब ओवरलैपिंग का केस रहेगा तब ये 20 संख्या का एवरेज कितना है? कहिएगा 22। 20 का एवरेज कितना है सर? कहिएगा 20 का एवरेज 22 है, तो ग्यारहवीं संख्या भी का एवरेज कितना होगा? पहले लिख देते हैं, लिख देते हैं जिससे ज़्यादा समझ में आएगा। 20 का एवरेज कितना है? कहिएगा 20 का एवरेज है 22। और पहली 11 का एवरेज कितना है? कहिएगा पहली 11 का एवरेज है, पहले 11 का एवरेज कितना है? कहिएगा 23। और अंतिम 10 का एवरेज कितना है? कहिएगा अंतिम 10 का जो एवरेज है वो 21 है, अंतिम 10 का एवरेज 21 है। अब हम लोग यहाँ से जब मान निकालना स्टार्ट किए कि ग्यारहवीं संख्या कितना है, कहिएगा सब एवरेज 22 है तो ग्यारहवीं संख्या भी 22 होगा। लेकिन ये 22 से 23 एक ज़्यादा है कितना पर? 11 पर, तो एक ज़्यादा 11 पर 11 ज़्यादा हो गया। यह है 22 और यह है 21, एक एवरेज कम गया कितना पर? 10 लोग पर, तो 10 कम हो गया। अब हम लोग यहाँ जोड़ेंगे तब 22 और 11 में से 10 गया, एक बचा, 22 और 1 23, ऑप्शन नंबर सी। फिर से बात को समझिए, एवरेज 22 है तो ग्यारहवीं संख्या भी 22 होगा। यहाँ 23 है, एक ज़्यादा है तो एक ज़्यादा 11 पर है, 11 हो गया। यहाँ 21 है, 22 से 21 एक कम है, एक कम 10 लोग पर तो 10 कम हो गया। मिसिंग के केस में यहाँ प्लस रहता तो माइनस लिखते, लेकिन ओवरलैपिंग के केस में प्लस है तो प्लस में, माइनस है तो माइनस में, साइन चेंज नहीं करते। जो बढ़िया तरीका लगेगा उसी से बनाकर आगे बढ़ जाइएगा। 20 नंबर सवाल का आंसर करिए, सभी लोगों का आंसर सही होना चाहिए, एक दो लोगों का नहीं, सभी लोगों का आंसर सही होना चाहिए। 20 नंबर, 20 नंबर सवाल सभी का आंसर सही होना चाहिए। A cube plus A cube minus B cube, A cube minus B cube. Sir आप जानते हैं कि अगर A cube minus B cube, थोड़ा सा समय इस पर दीजिए, कमेंट बंद करिएगा, ऐसे पाँच छः आता है आपको। एक होता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर और प्लस का ए माइनस बी का होल स्क्वायर, और बटा में आपको रहेगा A square plus B square, इसका ऑलवेज मान होता है दो। दूसरा होगा कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर और माइनस में ए माइनस बी का होल स्क्वायर और बटा में होता है ए बी, इसका ऑलवेज मान होता है चार, जो सिंप्लीफिकेशन में पूछता रहता है।
तीसरा हो गया, अगर ऊपर A cube plus B cube है और नीचे में मान दिया है A square minus A B plus B square, तब मान होगा ऑलवेज ए प्लस बी। और तीसरा के बाद चौथा है आपको कि अगर A cube minus B cube ऊपर में है और नीचे में A square plus A B और प्लस बी स्क्वायर है, तब इसका मान हो जाता है A minus B, A minus B. पांचवा पांचवा है कि अगर ऊपर में आपको दिया है ए क्यूब प्लस का बी क्यूब और प्लस का सी क्यूब और माइनस का थ्री ए बी सी है और नीचे में दे रखा है A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A बराबर होता है A plus B plus C, A plus B plus C. ये पांचों का आपको एल्जेब्रिक फॉर्मूला से सिंप्लीफिकेशन में मान पूछता है। एक बार इसे स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम लोग क्वेश्चन पर आते हैं। ले लीजिए स्क्रीनशॉट, रहने दीजिए बस सर, दो तीन सवाल और है, कैसे रहने दे, थोड़ा सा समय दीजिए ना सर, कैसे होगा ऐसे। ले लिए होंगे स्क्रीनशॉट। यहाँ है A cube minus B cube और नीचे A square plus A B plus B square, इसका मान ऑलवेज होगा ए माइनस बी। ए के स्थान पर पाँच दशमलव सात एक है और बी के स्थान पर दो दशमलव सात नौ है, तब पाँच दशमलव सात एक में दो दशमलव सात नौ को घटा दिए, ग्यारह में से नौ चला गया तब यहाँ हो गया दो, फिर सोलह में से सात गया तब हो गया नौ, नौ और चार में से दो गया दो, दो दशमलव नौ दो, option number D, option number D direct A minus B होगा। ऊपर A cube minus B cube है सर, भैया मेरे ऊपर A cube minus B cube और नीचे है A square plus A B plus B square, तब इसका मान ऑलवेज होता है A minus B, A minus B. इसका आंसर करिए इक्कीस नंबर सवाल का। इक्कीस नंबर सवाल रेशियो का सवाल है और इक्कीस नंबर सवाल सभी का आंसर आना चाहिए। थोड़ा सा समय लीजिए, सभी लोगों का आंसर सही आना चाहिए। इक्कीस नंबर सवाल सभी का आंसर सही होना चाहिए। आया अड़सठ सौ रुपया ए बी सी में एक बट्टा दो, एक बट्टा चार, पाँच बट्टे सोलह के अनुपात में बांटा जाता है। सबसे बड़ा और सबसे छोटा भाग का अंतर निकालना है, सबसे छोटा और सबसे बड़ा का अंतर निकालना है। तो हम लोग एक बट्टा दो अनुपात में लिख दिए एक बट्टे चार, अनुपात में लिख दिए पाँच बट्टे सोलह। आप जानते हैं कि रेशियो कभी भी फ्रैक्शन में नहीं होता। यदि रेशियो फ्रैक्शन में आया, यदि रेशियो फ्रैक्शन में आ गया है, तब हम लोग क्या करेंगे कि एलसीएम से गुना करेंगे। दो चार सोलह का एलसीएम हो गया सोलह, सोलह से दो कट गया आठ बार में, और यहाँ चार से कट गया सोलह चार बार में, सोलह से सोलह कट गया एक बार में, तब पाँच एकम पाँच। ये तीन का रेशियो ए बी सी तीनों का रेशियो आ गया। हमें मान किसका निकालना है, सबसे छोटा सबसे बड़ा में अंतर। टोटल योग पाँच चार नौ, आठ पाँच बारह, बारह और पाँच सत्रह हो गया। सत्रह बराबर कितना दे रखा है, अड़सठ सौ, अड़सठ सौ तो अनुपात एक बराबर कितना दे रखा है, चार सौ। सत्रह बराबर अड़सठ सौ, एक बराबर चार सौ। सबसे छोटा और सबसे बड़ा का अंतर निकालना है तो सबसे छोटा है चार, सबसे बड़ा आठ है। चार और आठ का अंतर अनुपात में हो गया चार, एक बराबर चार सौ रुपया है तो चार बराबर टोटल कितना हो गया, सोलह सौ रुपया। अंतर दोनों में सोलह सौ का है और सोलह सौ कहीं तो है नहीं, सोलह सौ सोलह हजार है तो यहाँ अड़सठ हजार होना चाहिए था। एक मिनट, यही हम सुधार कर देते हैं, यहाँ एक जीरो हम हटा देते हैं, एक जीरो हम यहाँ हटा दिए, सोलह हजार नहीं सोलह सौ कर दीजिए, सोलह सौ कर दीजिए, सोलह सौ नहीं तो उसे अड़सठ हजार कर दीजिएगा, टाइपिंग मिस्टेक होगा। तो सोलह सौ सबका आया है, सोलह सौ सोलह सौ सभी लोगों का आया है। इक्कीस के बाद बाईस नंबर जो आज का सेकंड लास्ट सवाल है, बाईस नंबर सवाल को पढ़िए और आंसर करिए। एक आयताकार क्षेत्र का परिमाप 160 मीटर है और उसकी दो भुजा का आसन भुजा का अंतर 48 है। उस वर्ग का क्षेत्रफल की एक भुजा जिसका क्षेत्रफल आयत के क्षेत्रफल के बराबर है। सर ये आयत है और आयत के क्षेत्रफल के बराबर एक वर्ग के हम लोग ड्रा किए, आयत के क्षेत्रफल के बराबर एक वर्ग, आयत के क्षेत्रफल के बराबर एक वर्ग आप निर्माण करिए, ये वर्ग हो गया। वर्ग का भुजा हम मान लिए x, तब वर्ग का क्षेत्रफल हो गया एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर। यहाँ इसका हम मान लिए लंबाई एल है और इसका चौड़ाई बी है, तब इनका जो एरिया हो गया, एरिया इनका एरिया हो गया लंबाई गुना चौड़ाई, लंबाई गुना चौड़ाई, कहिएगा यस सर। सर लंबाई गुना चौड़ाई अंतर दे रखा है L minus B, L minus B अंतर दे रखा है अड़तालीस, और इनका परिमाप, परिमाप होता है two into two into L plus B और परिमाप दे रखा है एक सौ साठ, अर्थात एल प्लस बी बराबर अस्सी, एल प्लस बी का मान अस्सी है, एल प्लस बी अस्सी, एल माइनस बी अड़तालीस, एल का मान निकालेंगे तो जोड़ करके आधा करेंगे, अड़तालीस प्लस अस्सी प्लस अड़तालीस बट्टे दो, तबे हो गया एक सौ अट्ठाईस और एक सौ अट्ठाईस का आधा हो गया चौंसठ, चौंसठ। और बी का मान निकालेंगे तो घटा के आधा करेंगे, अस्सी और अड़तालीस का हो गया अंतर बत्तीस और बत्तीस का आधा हो गया सोलह, तो लंबाई और चौड़ाई निकल गया सर। एरिया जब हम लोग निकाले, आयत का जब एरिया निकाले तो कहिएगा सोलह, चौंसठ गुना सोलह हो गया एरिया।
चौंसठ गुना सोलह एरिया हो गया और इनका क्षेत्रफल है एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर बराबर चौंसठ गुना सोलह, चौंसठ गुना सोलह। एक्स का जब हम लोग मान निकालेंगे तो आप कहिएगा चौंसठ गुना सोलह हो गया, तो एक्स बराबर हो गया कितना, सोलह का वर्गमूल हो गया चार, चौंसठ का आठ, आठ चौ कितना बत्तीस, एक्स बराबर हो गया बत्तीस, एक्स का मान बत्तीस आ गया। यही एक्स का मान हम लोग का पूछ रहा था, एक्स बराबर बत्तीस metre, option number A. X बराबर कितना मीटर हो गया, बत्तीस आया था, एक्स बराबर बत्तीस। दो प्रतिशत बैटरी है सर, जल्दी करिए, एकदम जल्दी हो गया सर, ये लास्ट सवाल आ गया, जल्दी में आ गया। यदि कोई धनराशि का चक्रवृद्धि ब्याज एवं साधारण ब्याज के बीच 20 प्रतिशत दर से चार वर्ष का अंतर छह सौ चौरासी है, वो वह धनराशि निकालना है। थोड़ा सा सवाल एक कैलकुलेटिव है, ये हम लोग मानेंगे, लेकिन कैलकुलेशन से हम लोग छोड़ेंगे नहीं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल में से एक सवाल है। कमेंट को आराम से बंद कर देना है। ये आज का लास्ट सवाल है और ये लास्ट सवाल पर हम लोग जोर डाल करके समझने का प्रयास करेंगे। सर रेट दे रखा है कितना, बीस प्रतिशत, और समय दे रखा है कितना, कहिएगा चार वर्ष। आपको हम बताए हैं ऐसे में कि सी आई निकालिएगा तो चार वर्ष को जब हम लोग लिखेंगे, चार वर्ष को लिखेंगे तो हम कहेंगे चार प्लस चार वर्ष को लिखेंगे दो वर्ष प्लस दो वर्ष, चार वर्ष को लिखेंगे दो वर्ष प्लस दो वर्ष। तब पहला दो वर्ष और अंतिम दो वर्ष का जब हम चक्रवृद्धि ब्याज निकालने के लिए चलें तब कहिएगा कि ये हो गया आपको कितना, चौवालीस प्रतिशत। कितना प्रतिशत, चौवालीस। समझ में आया चौवालीस प्रतिशत? अंतिम दो में भी चौवालीस प्रतिशत नहीं समझ में आया होगा, चौवालीस प्रतिशत समझ में नहीं आया होगा, लेकिन बात को समझिए, समझिए, समझाने का प्रयास कर रहे हैं। रेट दो प्रतिशत, बीस प्रतिशत है और समय दो वर्ष है, तब यहाँ से जब सी आई निकालिएगा ना, तब ए बी फॉर्मूला लगाते हैं, A plus B, B plus बीस प्लस बीस और ए गुना बी बटे सौ, बीस गुना बीस बटे सौ कितना हो गया है, कहिएगा कि चार, बीस प्लस बीस चालीस और चार कितना हो गया चौवालीस। तब पहला दो वर्ष में चौवालीस, अंतिम दो वर्ष में चौवालीस, तो चार वर्ष में कितना होगा, तो आप कहिएगा कि सर चार वर्ष में चौवालीस और चौवालीस अठासी नहीं, फिर ए भी लगाना पड़ेगा। चार बरस दो वर्ष दो वर्ष चौवालीस चौवालीस, तो ए बी फॉर्मूला लगाएंगे और ए बी फॉर्मूला जब यहाँ हम लोग लगाने जाएं तो चौवालीस प्लस चौवालीस और प्लस चौवालीस गुना चौवालीस बटे सौ, चौवालीस का आप स्क्वायर बताइए कि कितना होगा। चौवालीस चौवालीस हो गया अट्ठासी, प्लस चौवालीस का स्क्वायर छः कम है, तब उन्नीस सौ कितना हो गया छत्तीस, और उन्नीस सौ छत्तीस बटे सौ कर दिए, तब यहाँ हो गया अट्ठासी और प्लस उन्नीस दशमलव तीन छः ऐड कर दिए, तब यहाँ पॉइंट तीन छः तो होगा, नौ आठ सत्रह के साथ एक सौ सात दशमलव तीन छः प्रतिशत, एक सौ सात दशमलव तीन छः प्रतिशत। इतना जब हम लोग आगे आए तब यहाँ तक पहुंचे। बात अब समझिए, कमेंट बंद कर दीजिएगा। रेट है आपको बीस प्रतिशत, अच्छा सवाल थोड़ा सा कैलकुलेटिव दिया है, और समय है चार वर्ष, तब बीस प्रतिशत के दर से चार वर्ष में सीआई कितना निकालें? कहिएगा सीआई तो अभी हम लोग निकाले हैं सर एक सौ सात दशमलव तीन छः प्रतिशत। अच्छा एसआई तो डायरेक्ट मल्टीपल होता है, तब बीस चौ अस्सी प्रतिशत एस आई हुआ, और सीआई और एसआई का जब हम लोग अंतर यहाँ से निकालेंगे तो सीआई माइनस एस आई बराबर यहाँ अस्सी में से एक सौ सात चला गया, कहिएगा सत्ताईस दशमलव तीन छः, अंतर हो गया सत्ताईस दशमलव तीन छः प्रतिशत। भैया मेरे अंतर हो गया सत्ताईस दशमलव तीन छः और अंतर दे रखा है छः सौ चौरासी रुपया, धन राशि निकालना है तो आप कहिएगा सत्ताईस दशमलव तीन छः प्रतिशत बराबर दे रखा है छः सौ चौरासी, तब सौ प्रतिशत का मान आप निकालिए, सौ प्रतिशत का मान निकालेंगे, छः सौ चौरासी में भाग करेंगे सत्ताईस दशमलव तीन छः से गुना करेंगे सौ से। सर यहाँ पॉइंट हम हटा दिए, यहाँ जैसा ही हम पॉइंट हटाएं तब यहाँ एक बार और सौ आ गया, सौ आ गया, कहिएगा बिल्कुल क्लियर है सर। यहाँ छः सौ चौरासी यहाँ कट गया चार बार में और चार से सौ कट गया पच्चीस बार में। अब ये प्रिंसिपल आ गया कितना, कहिएगा प्रिंसिपल हो गया पच्चीस सौ, तब इसका मूलधन पच्चीस सौ रुपया आया। अच्छा सवाल में से एक सवाल था अभी तक के सवाल में, अच्छा सवाल, थोड़ा सा कैलकुलेटिव, जब तक ये पूरा जानकारी नहीं रहेगा उलझ करके रह जाइएगा, चार वर्ष देख करके मायूस हो जाइएगा। क्लियर है। अगले नंबर सवाल पर आते हैं, मतलब इसमें तेईस सवाल थे। आज हम लोग तीन सेट जो प्रीवियस क्वेश्चन में पूछा हुआ था वो सभी सेट को हम लोग डिस्कशन किए। फिर मिलते हैं अगले सेशन में। और आप सभी लोग को मजा आया ये सब सेशन करके, आ रहा है मजा कि नहीं आ रहा है? खूब मजा आ रहा होगा। क्या इंप्रूवमेंट हो रहा है, जो मैथ से डर लग रहा था वो अब डर दूर हो रहा है कि नहीं, ये सभी आप लोग अपना राय सब कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। और विशेष फिर मिलते हैं अगले सेशन में, कभी अगले सेशन में मिलेंगे। आप सभी लोगों का thank you so much, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत, गुड नाइट।